जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का vrat tyohar upay चैनल में। दोस्तों, माघ के महीने में खास तौर पर भगवान गणेश जी का बहुत ही महत्व होता है, क्योंकि इस महीने में भगवान गणेश जी से जुड़े हुए दो व्रत और त्योहार आते हैं। इनमें से एक है सकट चौथ तो दूसरा है गणेश जयंती। गणेश जयंती भगवान गणेश जी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाई जाती है। हिंदी पंचांग के अनुसार माघ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को गणेश जयंती होती है। दोस्तों, आज के वीडियो में आप जानेंगे कि साल 2022 में गणेश जयंती की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, इसकी तिथि कब से कब तक होगी, साथ ही इसके धार्मिक महत्व के बारे में। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे, तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, गणेश जयंती के दिन भगवान गणेश जी का जन्म हुआ था। इस दिन को माघी गणेश चतुर्थी, माघ विनायक चतुर्थी या तिलकुंड चतुर्थी भी कहा जाता है। इस वर्ष गणेश जयंती 4 फरवरी दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। ऐसी मान्यता है कि गणेश जयंती के दिन व्रत करने और इनकी जन्म कथा की कहानी सुनने से हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। इसके साथ ही आपके किसी भी काम में अगर कोई अड़चन आ रही है तो विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश की कृपा से वो अड़चनें भी दूर हो जाती हैं। आइए जानते हैं गणेश जयंती की पूजा के शुभ मुहूर्त और तिथि क्या है। गणेश जयंती की तिथि का आरंभ 4 फरवरी दिन शुक्रवार को सुबह चार बजकर अड़तीस मिनट से हो जाएगा और इस तिथि का समापन 5 फरवरी शनिवार सुबह तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक हो जाएगा। गणेश जयंती पर पूजा के शुभ मुहूर्त भी जान लेते हैं दोस्तों। 4 फरवरी दिन शुक्रवार को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट तक का पूजा का शुभ मुहूर्त है। इसी मुहूर्त में अगर आप पूजा करते हैं तो आपकी सभी मनोकामनाएं भगवान विघ्नहर्ता श्री गणेश जरूर पूरी करेंगे। पूजा की कुल अवधि दोस्तों 2 घंटा 11 मिनट है। दोस्तों, इस बार गणेश जयंती में दो शुभ योग पड़ रहे हैं, इसलिए इस बार की गणेश जयंती दो शुभ योगों में मनाई जाएगी।
चार फरवरी को सुबह सात बजकर आठ मिनट से दोपहर तीन बजकर अट्ठावन मिनट तक रवि योग है और इसके बाद शाम को सात बजकर दस मिनट तक शिव योग है। अगर इन दो युगों में भी आप भगवान गणेश जी की पूजा, आराधना और व्रत करते हैं तो आप अपनी सभी मनोवांछित इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं गणेश जयंती का महत्व क्या है। दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री गणेश की रचना माता पार्वती ने उपटन से की थी और उसमें प्राण प्रतिष्ठा भी की थी। उस समय माघ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी थी, इसी वजह से इस दिन गणेश जयंती मनाई जाती है। दोस्तों, इसीलिए गणेश जयंती के दिन श्री गणेश की पूरे विधि विधान से आराधना करने से वो प्रसन्न हो जाते हैं। गणेश जयंती माघ मास की विनायक चतुर्थी के दिन आती है। इस दिन चंद्र दर्शन वर्जित होता है, तो इस बात का ध्यान रखें कि गणेश चतुर्थी के दिन पूजा के समय आप चंद्र दर्शन ना करें। गणेश जयंती के दिन चंद्र दर्शन करने पर आप पर झूठे आरोप लगने की संभावना बढ़ सकती है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ ये सभी बातें जो आज मैंने गणेश जयंती से जुड़ी हुई आपको अपनी वीडियो में बताई हैं, आपको पसंद आएंगी, आपके काम भी आएंगी। इसी आशा के साथ आज का वीडियो समाप्त करती हूँ और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। देखते रहिए vrat tyohar upay चैनल। जय श्री कृष्णा, जय श्री गणेशाय नमः।